नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सोरेन के बाद सीएम अरविंद केजरीवाल को ईडी ने किया अरेस्ट। ईडी ने Jharkhand के तत्कालीन सीएम हेमंत सोरेन के बाद गुरुवार को दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को अरेस्ट कर लिया है। आबकारी नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी की टीम ने अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया। हेमंत सोरेन के बाद अरविंद केजरीवाल दूसरे मुख्यमंत्री हैं जिन्हें प्रवर्तन निदेशालय की टीम ने अरेस्ट किया है। बता दें, इकतीस जनवरी 2024 को ईडी ने जमीन घोटाले में लंबी पूछताछ के बाद सीएम आवास से हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया था। अब दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को गुरुवार की रात अरेस्ट कर लिया गया। इन्हें आबकारी नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी की टीम ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि दिल्ली हाई कोर्ट से भी अरविंद केजरीवाल को राहत नहीं मिली थी। हाई कोर्ट के इस मामले में राहत देने से इनकार करने के कुछ ही घंटे बाद ईडी के अधिकारियों ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। गिरिडीह में राशन की कालाबाजारी। Jharkhand के गिरिडीह जिले में जन वितरण प्रणाली में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम का घोर उल्लंघन हो रहा है। जन वितरण प्रणाली के माध्यम से प्रत्येक माह राशन का वितरण गरीबों के बीच किया जाता है। इस वितरण व्यवस्था में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत मंथली डिस्ट्रीब्यूशन साइकिल लागू की गई है, लेकिन इस प्रावधान का जिले में खुलकर अनदेखी की जा रही है। बता दें कि जन वितरण प्रणाली को ऑनलाइन करने के पूर्व अनाज की कालाबाजारी की शिकायत बड़े पैमाने पर मिल रही थी। प्रत्येक माह का अनाज उसी माह में नहीं मिलता था और ऐसे में कालाबाजारियों को अनाज वितरण में गड़बड़ी करने का अवसर मिलता था। इस व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए ही मंथली डिस्ट्रीब्यूशन साइकिल को लागू किया गया। इसके तहत हर कार्डधारियों को हर माह का अनाज उसी माह में दिए जाने का प्रावधान है, लेकिन ऐसा न कर कालाबाजारियों से सिंडिकेट ने फिर से नए तरीका इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। निष्पक्ष एवं भयमुक्त चुनाव के लिए बनाए कार्य योजना। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि शांतिपूर्ण, स्वच्छ एवं निष्पक्ष लोकसभा चुनाव 2024 के लिए पदाधिकारी कार्य योजना बनाकर काम करें। निर्वाचन अवधि के दौरान विधि व्यवस्था संधारण में पूरी मुस्तैदी रखे। दुर्गम स्थानों पर बने मतदान केंद्रों पर पोलिंग पार्टी एवं आवश्यक सेवाओं के लिए आवागमन की व्यवस्था दुरुस्त रखी जाए। उन्होंने कहा है कि निर्वाचन के दौरान सभी बूथों पर पेयजल, शौचालय, बिजली जैसी मूलभूत व्यवस्था होना अनिवार्य है, इसकी व्यवस्था रखी जाए। वे गुरुवार को गुमला समाहरणालय सभागार में गुमला, लोहरदगा, खूंटी, रांची और सिमडेगा जिले के पुलिस, सीआरपीएफ, वन विभाग एवं संबंधित जिला प्रशासन के पदाधिकारियों के साथ चुनाव की तैयारी की समीक्षा कर रहे थे। दिल्ली की साजिशों के खिलाफ करूंगी संघर्ष, कल्पना सोरेन। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने कहा है कि Jharkhand का तेजी से विकास हो रहा है, दिल्ली की सत्ता में बैठे लोग इसे पचा नहीं पा रहे। साजिश के तहत पूर्व सीएम हेमंत सोरेन को जेल भेजने का काम किया गया ताकि राज्य का विकास अवरुद्ध हो जाए, लेकिन इन साजिशों के खिलाफ संघर्ष करते हुए राज्य को आगे ले जाएंगी।
वह किसी भी सूरत में Jharkhand को झुकने नहीं देंगी। Kalpana Soren गुरुवार को गिरिडीह जिले के बेंगाबाद के धुमाडीह मैदान में झामुमो कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रही थी। Kalpana Soren ने कहा है कि झामुमो कार्यकर्ताओं से मिल रहे सम्मान से पता चलता है कि वे हेमंत सोरेन से कितना लगाव रखते हैं। उनके जेल जाने से परिवार के सदस्यों के साथ हर कार्यकर्ता दुखी है। उनकी आंखों में आंसू है, लेकिन आंसू बहाने का नहीं, उसे संभाल कर ताकत बनाने की जरूरत है। शादी से ठीक पहले दूल्हे ने मांगा दहेज, गुमला में केस दर्ज। दहेज पर रोक को लेकर यूं तो कई कानून बने हैं, लेकिन आज भी बेटियां दहेज के लिए मार दी जा रही है। कई जगहों पर बारात लौट जा रही है तो कहीं शादी से ही इनकार कर दिया जा रहा है। बता दें, ताजा मामला गुमला जिले के सिसई थाना क्षेत्र का है, जहां दूल्हे ने शादी से ठीक पहले दहेज की मांग पूरी नहीं करने पर बारात लाने से मुकर गया। दुल्हन के भाई ने सिसई थाना में आवेदन देकर कार्रवाई की मांग की है। थाने में केस दर्ज कर लिया गया है। बता दें, गुमला जिले के सिसई थाना क्षेत्र के डहरा गांव में देखने को मिला है, जहां शादी की सारी तैयारी हो चुकी थी। दोनों पक्षों द्वारा अपने अपने सगे संबंधियों के बीच निमंत्रण पत्र भी बांटे जा चुके थे, लेकिन बारात से ठीक कुछ दिन पहले दूल्हे दहेज के रूप में एक बाइक और शादी के खर्च के लिए अढ़ाई लाख की मांग कर रखा। नहीं देने पर शादी नहीं करने की चेतावनी भी दे डाली। सीता सोरेन को मिली जेड श्रेणी की सुरक्षा। Jharkhand मुक्ति मोर्चा छोड़ने के बाद शिबू सोरेन की बड़ी बहू सीता सोरेन की सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली केंद्र सरकार ने उन्हें जेड श्रेणी की सुरक्षा उपलब्ध कराई है। पहले उन्हें वाई श्रेणी की सुरक्षा प्राप्त थी। भाजपा में शामिल होने के बाद उनकी सुरक्षा बढ़ा दी गई है। Jharkhand में छह लोगों को जेड प्लस सुरक्षा प्राप्त है। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन, मुख्यमंत्री चंपई सोरेन समेत छह लोग अभी जेड प्लस श्रेणी की सुरक्षा में हैं। बता दें, सीता सोरेन को जेड कैटेगरी की सुरक्षा मिली है। अब उनकी सुरक्षा में तैंतीस जवान तैनात रहेंगे। बता दें कि केंद्रीय गृह मंत्रालय समय समय पर नेताओं की सुरक्षा व्यवस्था की समीक्षा करने के बाद तय करता है कि किस नेता को किस श्रेणी की सुरक्षा देनी है। भाकपा माओवादी के विनोद मिश्रा धनबाद से अरेस्ट। एनआईए ने प्रतिबंधित भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को पुनर्जीवित और मजबूत करने की साजिश रचने के मामले में वांछित एक माओवादी को Jharkhand के धनबाद जिले से गिरफ्तार किया है। एनआईए ने गुरुवार को एक बयान में यह जानकारी दी है कि विनोद मिश्रा उर्फ विनोद मिश्रा भाकपा के पोलित ब्यूरो का सदस्य है और वह फरार चल रहा था। इसी क्रम में उसकी गिरफ्तारी की गई। एनआईए जानकारी दी है कि विनोद मिश्रा को एजेंसी की एक टीम ने Jharkhand के धनबाद जिले के धनसार क्षेत्र से गिरफ्तार किया। बयान के अनुसार एनआईए को उसके धनबाद में छिपे होने की सूचना मिली थी। हजारीबाग में बालू लदा हाईवा ने चार लड़कियों को रौंदा। हजारीबाग जिले के केटाटी झरिया थाना क्षेत्र से 14 किलोमीटर दूर खैरा बरकट्टा मुख्य सड़क पर बालू लदा मिनी ट्रक ने गुरुवार को चार लड़कियों समेत एक महिला को अपनी चपेट में ले लिया। इससे सभी लोग घायल हो गए। इनमें से दो की स्थिति गंभीर बताई जा रही है, जिन्हें बेहतर इलाज के लिए रांची रेफर कर दिया गया।
घटना सुबह साढ़े पाँच बजे की है। जानकारी के अनुसार सभी घायल लड़कियाँ खैरा गाँव की रहने वाली हैं। घटना के संबंध में बताया जाता है कि गाँव की ये लड़कियाँ हर दिन की तरह मॉर्निंग वॉक पर निकली थी। इसी दौरान पीछे से आ रही बालू लदा हाईवा ने सभी को लड़कियों को अपनी चपेट में ले लिया। घायलों का नाम में नंदिनी कुमारी शामिल हैं। पश्चिमी सिंहभूम में शादी की खुशियाँ गम में बदली, दो दर्जन घायल। रांची चाईबासा मुख्य मार्ग पर पश्चिमी सिंहभूम जिले के बंदगांव प्रखंड के टेबो थाना क्षेत्र की टेबो घाटी स्थित कांडेदा गाँव के समीप पिकअप वैन पलटने से एक व्यक्ति की मौत हो गई, वहीं दो दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए। सड़क हादसे में कई की स्थिति चिंताजनक बनी हुई है। घायलों में महिलाएँ व बच्चे भी शामिल हैं। बताया जा रहा है कि कुचाई प्रखंड की रोला हातू पंचायत के कुमाय गाँव के 30 से 35 महिला पुरुष शादी समारोह में शामिल होने टेबो जा रहे थे। इसी दौरान वाहन अनियंत्रित हो गया। सड़क हादसे के बाद समाज सेवी सदानंद होता व स्थानीय लोगों के सहयोग से सभी घायलों को अलग अलग वाहनों से इलाज के लिए चक्रधरपुर के अनुमंडल अस्पताल में भर्ती कराया गया। चुनाव आयोग ने व्हाट्सएप पर विकसित भारत मैसेज रोकने का दिया निर्देश। व्हाट्सएप पर विकसित भारत मैसेज को शेयर करने से तुरंत रोकने का निर्देश चुनाव आयोग की ओर से दिया गया है। गुरुवार को आयोग ने यह निर्देश दिया है। यहाँ चर्चा कर दे कि पिछले कुछ दिनों से व्हाट्सएप पर लोगों को एक मैसेज आ रहा है जिसमें विकसित भारत संपर्क की बात कही जा रही है। यह मैसेज केंद्र की मोदी सरकार का प्रचार करता सुनाई पड़ रहा था, जिसे तुरंत रोकने का निर्देश चुनाव आयोग की ओर से दिया गया। चुनाव आयोग की ओर से ministry of electronics and information technology को कहा गया है कि वह तुरंत प्रभाव से ऐसे मैसेज पर रोक लगाए ताकि व्हाट्सएप पर लोगों को यह मैसेज न मिले। दरोगा मीरा सिंह के ठिकानों पर ईडी की छापेमारी। Jharkhand में जमीन व बालू घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग के बिंदु पर जाँच कर रही ईडी ने अब रांची के तुपुदाना ओपी की प्रभारी दरोगा मीरा सिंह व उनके करीबी जमीन कारोबारी सह कांग्रेस नेता लाल मोहित नाथ शाहदेव के ठिकानों पर गुरुवार को छापेमारी की है। इन छापेमारी में आरोपितों के ठिकाने से बारह लाख पचास हजार रुपये नकदी मिले हैं। ईडी के पूछताछ में आरोपितों ने रुपए के स्रोत के बारे में संतोषजनक जवाब नहीं दिया। ईडी ने दोनों ही जगहों पर छापेमारी के दौरान आठ मोबाइल भी बरामद किया है। इनमें से कुछ मोबाइल से व्हाट्सएप चैट मिले हैं जो अवैध बालू ढुलाई सहित संदिग्ध गतिविधियों से संबंधित हैं। ईडी अफसरों को राहत, एससी एसटी मामले में पुलिस की नोटिस पर रोक। Jharkhand हाई कोर्ट से ईडी अधिकारियों को राहत मिली है। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से ईडी अधिकारियों के खिलाफ एससी एसटी एक्ट के तहत दर्ज मामले में पुलिस की नोटिस पर Jharkhand हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है। Jharkhand पुलिस ने ईडी अधिकारियों को पूछताछ के लिए नोटिस जारी किया है। इस पर सुनवाई के बाद अदालत ने रोक लगाते हुए राज्य सरकार से जवाब मांगा है। बता दें कि Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा एससी एसटी एक्ट में एफआईआर दर्ज कराई थी। इसके बाद ईडी ने हाई कोर्ट का रुख किया था। हाई कोर्ट ने अपनी पिछली सुनवाई में Jharkhand पुलिस को ईडी अधिकारियों के खिलाफ कोई दंडात्मक कार्रवाई नहीं करने का आदेश दिया था।
जेपी पटेल पर चल सकता है दल बदल का मामला। मांडू के भाजपा विधायक जेपी पटेल दल बदल कानून के दायरे में आ सकते हैं। बुधवार को वह नई दिल्ली में कांग्रेस में शामिल हुए हैं। भाजपा विधायक दल के नेता अमर कुमार बाउरी ने इसकी शिकायत विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो को की है। उन्होंने बताया है कि जेपी पटेल भाजपा के चुनाव चिन्ह पर मांडू से निर्वाचित होकर विधानसभा के सदस्य बने हैं। वह विधानसभा में सचेतक भी हैं। संवैधानिक प्रावधानों का उल्लंघन करते हुए उन्होंने दिल्ली में कांग्रेस की सदस्यता ले ली है, जो दल बदल कानून में आता है। दसवीं अनुसूची एवं दल परिवर्तन के आधार पर कार्रवाई करते हुए विधानसभा की सदस्यता समाप्त की जाए। कांग्रेस का अकाउंट फ्रीज करना लोकतंत्र फ्रीज होने जैसा। चंपई सोरेन। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कांग्रेस के बैंक अकाउंट को फ्रीज किए जाने पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि इनकम टैक्स द्वारा चुनावों के ठीक पहले कांग्रेस के बैंक अकाउंट को फ्रीज करना वास्तव में भारत के लोकतंत्र को फ्रीज करने की घोषणा है। उन्होंने कहा है कि सारी एजेंसियों को लगाने और सुप्रीम कोर्ट द्वारा अवैध ठहराए गए इलेक्ट्रोल बॉन्ड में हजारों करोड़ लेने के बाद यह गतिविधि भाजपा के डर को दर्शाती है। चुनावों की घोषणा के बाद क्या आप विपक्षी दलों को चुनाव लड़ने से रोकना चाहते हैं? इन चुनावों में लोकतंत्र के इन विरोधियों को जनता द्वारा करारा जवाब मिलेगा। अवैध तस्करी से हो रही मौत बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी ने हजारीबाग में बालू लदे वाहन द्वारा छह बच्चियों के रौंदे जाने व तुपुदाना ओपी प्रभारी मीरा सिंह के खिलाफ ईडी की कार्रवाई पर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने झामुमो को इस मामले में घेरते हुए कहा कि अवैध बालू लदे ट्रक से हजारीबाग में छह बेटियों को कुचल दी गई, लेकिन ये सरकार कहती है झुकेंगे नहीं। अवैध बालू लदे ट्रक से तुपुदाना में बीते दिनों बस की टक्कर हो गई, इससे एक पत्रकार की पत्नी और बेटी की जान चली गई, लेकिन झामुमो के लोग कहते हैं कि झुकेंगे नहीं। इसी तरह गौ तस्करों ने आदिवासी परिवार की दरोगा बेटियाँ संध्या टोप्पो को कुचल कर मार दिया, एक कहते हैं कि झुकेंगे नहीं। धन्यवाद।